हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं आपके लिए एक ऐसा उपाय लेकर आया हूँ यदि आप यह उपाय करेंगे तो आपके घर में धन की वर्षा होने लगेगी दोस्तों यह उपाय बिल्कुल ही सिंपल है लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह उपाय करने से पहले आप अपने मन को सुद्ध कर ले क्योंकि यह उपाय हमें स्रद्धा पूर्वक करना है यदि हम विश्वास नहीं रखेंगे तो यह उपाय कारगर नहीं होगा दोस्तो जैसे पत्थर को यदि माने तो भगवान कहा जाता है यदि ना माने तो वह मंदिर में भी पत्थर के समान होता है तो दोस्तो इसी तहे हमें यह उपाय करने के लिए अपने मन को सुद्ध एवं सच्ची स्रद्ध से करना होगा दोस्तो आईए हम बताते हैं इसको करने के लिए हमें क्या-क्या चीजे जरूरत होंगी दोस्तो हमें सबसे पहले एक लौंग लेनी है उसके बाद एक लाल कपड़ा लेना है इन दोनों को लेने के बाद आपको घर के मंदिर में एक घी का दीपक जलाना है घीकदीपक जलाने के बाद आपको इस लौंग को लाल कपड़े में बांध देना है दोस्तो ध्यान रहे यह उपवाइट करते समय आपको इस बारे में किसी को नहीं बताना है चाहे वह आपके पिता हो, माता हो, बहन हो या पतनी हो आपको यह उपाय किसी को भी नहीं बताना है नहीं अपने दोस्त और मित्र को बताना है दोस्तों यह उपाय भी कुछ चुपचाप करना है यदि आप यह उपाय चुपचाप कर लेंगे तो आप देखेंगे कि कुछी दिनों में आपके घर में धन की वर्षा होने लगेगी यानि आपके घर में धन आने लगेगा जिन लोगों के पास खूब सारा धन है लेकिन वह उसको बचा नहीं पाता वो खर्च हो जाता है यानि वह कमाता तो खूब है लेकिन बच नहीं पाता वह भी अगर यह उपाय करेंगे तो वो देखेंगे कि उनका जो भी कमाया हुआ पैसा है वह बचने लगेगा और उनके फाल्तू के खर्चे अपने आप कम होने लगेंगे तो दोस्तो आप इस उपाय को जरूर करके देखिए दोस्तो मैं आखिर में बताना चाहता हूँ कि आप इस उपाय को किसी को भी ना बताएं यह बात आप ध्यान रखें तो दोस्तो आप इस उपाय को स्रध्धा पूर्वक जरूर करके देखिए यह उपाय 100% कारगर है तो दोस्तो यदि आपको यह वीडियो पसंद आए यह आपको इससे कुछ जानकारी प्राप्त हो तो इस वीडियो को लाइक और शेर करना न भूले और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए अमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद